देखो इधर पे समझो एक चीज और, क्या बोल रहा हूं मैं कि एक चीज और सरल में अगर आपको समझना है कि भाई Lost Wax Technique कैसे काम करती है, तो आप ऐसा समझो। मैंने क्या किया, ये एक मूर्ति जो भी है, एक मैंने डिजाइन तैयार की, काहे की, ये है वैक्स की, ये काहे की है, वैक्स की, ठीक है ना, ये वैक्स है, यहाँ पे लिख देता हूँ ये वैक्स। इसके ऊपर मैंने क्या किया, इसके ऊपर मैंने कोटिंग कर दी, काहे की, ये पूरी कोटिंग कर दी मैंने क्ले की, ठीक, ये पूरी कोटिंग काहे की कर दी, ये है आपका क्ले, ये क्ले है, अंदर पूरा क्या भरा हुआ है, अंदर पूरा वैक्स भरा हुआ है, ये पूरा क्या है, वैक्स है, ठीक है, ये पूरा वैक्स है और ये क्या है, ऊपर से क्ले है। अब मैं क्या करूंगा, यहां से एक होल होगा, देखो यहां पर दो होल होंगे, एक यहां से होल समझ लो आप एंट्री करने के लिए, और एक यहां से होल है समझ लो बाहर निकलने के लिए। यहां से मैं क्या करूंगा, मोल्टेन, मोल्टेन मेटल डाल दूंगा मैं, है ना, पिघला हुआ जो गर्म मेटल होगा, या फिर मैं यहाँ पर ब्रॉन्ज डाल रहा हूँ, है ना, ब्रॉन्ज या फिर कोई भी अलॉय, जो भी आप अलॉय डालना चाहते हो, है ना। अगर आप मेटल से बनाना चाहो तो मेटल से बना लो, आप अगर ब्रॉन्ज से बनाना चाह रहे हो तो ब्रॉन्ज में का यूज कर लो, ब्रॉन्ज अलॉय का यूज कर लो, है ना। मेटल, मेटल मतलब कॉपर का ही बनाना चाहते हो तो कॉपर का बना लो। यहाँ से आप क्या करोगे, एंट्री करोगे, तो ये गर्म है पूरा, समझो आप, है ना, और ये पूरे पीले कलर की ये लेयर काहे की, ये क्ले की है, ठीक है ना। पूरी एक पतली सी लेयर मैंने तैयार कर दी मेटल के ऊपर ही, ए, मेटल बोल रहा हूँ, मोम के ऊपर, समझा क्या। अब मैं जब इसमें डालूंगा तो आपको नहीं लगता ये वाला इतना मोल्टन रहेगा, टेम्परेचर ज्यादा रहेगा, तो ये वैक्स इधर से पिघल जाएगा, ये वैक्स इधर से बाहर निकल आएगा, है ना, और यहाँ पर क्या बचेगा, सिर्फ और सिर्फ क्या बचेगा यहाँ पर, सिर्फ और सिर्फ जो भी आप मेटल यूज कर रहे हो, जो भी आप, जो भी आप ब्रॉन्ज यूज कर रहे हो, है ना, मतलब जो भी आप एलॉय यूज कर रहे हो, ठीक है ना, वही बचेगा ना, ठीक है ना। जब पूरा मोम निकल गया, जब यहां से ये निकलने लगेगा, मोल्टेन मेटल निकलने लगेगा, तब हम क्या करेंगे, इसको बंद कर देंगे, इसको बंद कर दिए। अब हमको समझ में आ गया कि मोम पूरी खाली हो गई है उधर से, ठीक है ना, यहां से भी मोम निकल आएगी, ठीक है। तो एक एंट्री पॉइंट होगा, एक एंट्री एग्जिट पॉइंट। अब लास्ट में यहाँ पर क्या बचेगा, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ मोल्टेन जो भी था आपका मोल्टेन मेटल या फिर जो भी ब्रॉन्ज या फिर जो भी अलॉय जिससे आप बना रहे हो वो बचेगा।
ठीक है ना। अब इसको कुछ देर के लिए क्या करेंगे, इसको कुछ देर के लिए रख देंगे, तो इसको ड्राई के लिए छोड़ दिया। अभी ड्राई के लिए छोड़ देगा तो बाद में ये क्ले भी अपन ने निकाल दिया, ठीक है, इसको पटक देंगे। अब तो मेटल है, इसको पटक दो तो क्ले की ये जो लेयर थी ये भी बाहर आ जाएगी, है ना, क्ले की लेयर भी बाहर आ गई, तो अब आपको क्या दिखेगा, अब आपको सिर्फ सिर्फ वो मूर्ति नजर आएगी, समझा क्या। तो ऐसे काम करता है आपका लॉस्ट वैक्स टेक्निक। एक ये टेक्निक है। दूसरी टेक्निक तो मैंने आपको बता ही दिया, सांचा होता है। सांचे में हम पहले मान लो कि मोम है तो मोम डाल देंगे, ये मोम का सांचा यहाँ पे डाल दिए, ठीक है, और उसको आसपास में पूरा क्ले है, ठीक है ना, और मान लो पहले से कोई मूर्ति है तो मूर्ति डाल देंगे तो और अच्छे से बनेगा, मूर्ति नहीं है तो आप मोम का वो बना लो और फिर उसके बाद मोम का वो बनाने के बाद इसमें रख दो, आसपास क्ले रख दो और फिर सांचा से पैक कर दो उसको, तो वो एक शेप ले लेगा। बाद में उस पर क्या डाल दो आप, मोल्टन मेटल डाल दो तो वो पिघला हुआ मोम बाहर आ जाएगा। तो मतलब कुल मिला के चाहे ऐसे कर लो चाहे ऐसे कर लो, जो मैंने आपको पहले बता दिया है वैसे कर लो, दोनों ही केस में आपको क्या देखने को मिल जाएँगी, वो देखने को मिल जाएगी, ठीक है ना। तो ये क्या बताता है उस समय का, उस समय का ये बताता है Sculpture कैसे काम करता था। तो Sculpture क्या है तो मैंने आपको बता दिया, three D volume of art होता है, ठीक है ना। यहाँ पर दो Sculpture याद रखना, डांसिंग गर्ल और बियर्डेड मैन। आपको प्री के लिए ये देखना है, आपका काम है ये कि ये कहाँ से देखा गया है, डांसिंग गर्ल कहाँ से मिली है और ये बियर्डेड मैन आपको कहाँ से मिला है, ठीक है ना। अच्छे से याद कर लेना, आया हुआ क्वेश्चन है ये, डांसिंग गर्ल कहाँ पे मिली है, ठीक है ना। ब्रॉन्ज Sculpture क्या है, मेटल कास्ट Sculpture क्या है, ये मैंने आपको समझा ही दिया, ठीक है ना। Metal cast lost wax technique क्या है ये अब भी बता दिया मैंने आपको, ठीक है। इंपॉर्टेंट सेंटर्स हैं उस समय के, मैंने आपको बता ही दिया। इनके फीचर्स देख लिए हम लोगों ने दोनों के। ये बियर्डेड मैन का हमने देख रहे थे, ये थ्री डी वॉल्यूम है, काहे से बना है, तो ये बियर्डेड मैन जो है वो स्टीएटाइट से बना है। वहीं पर जो डांसिंग गर्ल है वो काहे पे बनी थी, तो मैंने आपको बता दिया ब्रॉन्ज पर बनी है, ठीक है ना। यहाँ पर देखो शॉल है, शॉल है जो उसके अंडर राइट आर्म में आपको दिख जाएगा, यहाँ से राइट आर्म से नीचे है और कवर कर रहा है लेफ्ट आर्म को, ये लेफ्ट आर्म है उसका, ये लेफ्ट आर्म है और ये राइट आर्म है, तो राइट आर्म के नीचे से है, ये देखो यहाँ से है ना, कवर नहीं कर रहा है। वहीं पर लेफ्ट शोल्डर को पूरा कवर कर रहा है, ठीक है ना। और वो आप शॉल को भी देखो तो वो प्रॉपरली डेकोरेटेड है, यहाँ पर शॉल को देखो तो ये पूरा डेकोरेटेड नजर आ रहा है। मतलब सोच रहे हो आप कितना वो फैशन को इंपॉर्टेंस देते हैं। आ, हाँ, आंख देखो उनकी तो मेडिटेटिव कंसंट्रेटिव आपको नजर आएगी, है ना, हाफ क्लोज आईज है, ठीक है। देखो अब ये हाफ क्लोज है हाफ बंद है, ये सब काम का नहीं है, लेकिन फिर भी आपको पता होना चाहिए कि हाँ कुछ ऐसे कुछ इंपॉर्टेंस तो वो देते थे किसी चीज को। मस्टैच वगैरह आपको मैंने बता दिया कि भाई वो आपको शॉर्ट बियर्ड वगैरह ये सब देखने को मिलेगी, ठीक है ना। ये देखो आप मस्टैच, ये यहाँ पे उसका मस्टैच देखो, ये बियर्ड देखो, सब कुछ आपको प्रॉपरली ट्रिम्ड देखने को मिलेगा, ठीक है ना। ईयर्स रिजेंबल कर रहे हैं डबल शेल की तरह, ठीक है ना। अब ये सब इतना चीज नहीं है, आम में देख लो बस एमुलेट है, मतलब कुल मिला के जो फीचर हम पढ़ रहे हैं ना कि भाई वो लोग बिलीव करते थे, फैशनेबल होते थे, ये सब आप जस्टिफाई कैसे करोगे, तो उनके लिए कुछ एग्जाम्पल्स होने चाहिए, बस इसीलिए हम ये देख रहे हैं, समझ में आ गया ना। तो ये है आपका ये Sculpture वाला जो पॉइंट था वो हमने समझ लिया कि भाई Harappan Art में मतलब Sculpture कैसे काम करता था, ठीक है ना। तो अब क्या देख लेते हैं अपन, अब Sculpture हो गया अपना, Sculpture के बाद अब क्या बचा है, चलो जो भी है देख लेते हैं। Sculpture के बाद अब देख लेते हैं हम टेराकोटा, है ना, Terracotta Figures, टेराकोटा मतलब जो वो खिलौने वगैरह बनाते थे वो हम समझ रहे हैं, ठीक है ना। अब ये टेराकोटा क्या होता है तो आपको पता होना चाहिए, Terracotta Figures है हेडिंग, ठीक है ना। ये कुछ फिगर्स बनाते थे, है ना। अब वही चीज समझ रहे हैं कि किस तरीके के फिगर्स बनाते थे। तो सबसे पहले टेराकोटा क्या होता है, तो ये एक तरीके का फायर बेक्ड क्ले होता है, फायर बेक्ड क्ले चीनी मिट्टी टाइप का होता है, ठीक है ना। तो उसको क्या बोलते हैं हम, फायर बेक्ड क्ले है, उसी को ही हम टेराकोटा बोलते हैं, है ना। अब ये कैसे बनाए जाते थे, तो यह याद रख लेना, ये हैंडमेड होते थे, handmade pinching method, pinching method मतलब देखो, अरे अपन नहीं करते, मिट्टी लेते हैं, मिट्टी में अपन हाथ से दबा दबा करके उसको तैयार करते हैं, तो वही है, ये हैंडमेड होता था और पिंचिंग मेथड से इसको बनाए जाते थे। तो आपको पता है इसमें ज्यादा फिनिशिंग वगैरह आपको देखने को नहीं मिलेगी, है ना। ये जो टेराकोटा फिगर होते थे इसमें से ना इसको ये इसमें ज्यादा मतलब आपको जो क्लियरिटी होती है वो नहीं देखने को मिलेगी, ठीक है ना। इसका जो बेस्ट एग्जाम्पल है वो आपका क्या है, मतलब आप इसमें ढूंढोगे, फिनिशिंग देखोगे, कट देखोगे, है ना, प्रॉपर तरीके से सोफिस्टिकेटेड मैनर में ये नहीं बनते थे। बट हाँ, अभी दिखाऊँगा फिगर तो आप समझ जाओगे कि मिट्टी होती थी उसको हाथ से दबा दबा करके तैयार करती थी। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है मदर गॉडेस, ठीक है ना, मदर गॉडेस, ठीक। हैंडमेड होता था, ये बात आपको पता होना चाहिए, है ना। ये उतने अच्छे तो नहीं होते थे, मतलब जितने हिसाब से ये ब्रॉन्ज स्टैच्यू बनाते थे, जिस हिसाब से ये स्टोन का जो स्टैच्यू बनाते थे, है ना, उनका जो था वो उतना अच्छा तो नहीं है, मतलब उतनी आपको फिनिशिंग नहीं देखने को मिलेगी, बट हाँ ये काम भी वो करते थे, समझ में आ गया। इसमें आपको मतलब आपको ह्यूमन फिगर्स भी देखने को मिल जाएँगे, ह्यूमन फिगर्स, एनिमल्स, कुल मिला के टेराकोटा फिगर से वो क्या बनाना चाहते थे, तो वो टॉयज बनाते थे, समझ में आ गया। ये टॉय मेकिंग स्टाइल था उनका, खिलौने बनाने के लिए वो ये Terracotta Figures को तैयार करते थे, ठीक है ना। हैंडमेड होता था, याद रख लेना, पिंचिंग मेथड यूज करते थे। बेस्ट एग्जांपल मदर गॉडेस है, ठीक है ना, मदर गॉडेस। अब इसका बेस्ट आपको सेंटर देखने को मिलेगा, तो इसके सेंटर कहाँ देखने को मिल रहे हैं आपको, तो इसके कुछ सेंटर्स हैं, जैसे कालीबंगा, कालीबंगा में ये सब चीजें बहुत देखने को मिली हुई है, ठीक है ना। तो कालीबंगा आपको जगह का नाम पता होना चाहिए, ठीक है। और उसके साथ साथ यहाँ पे मैंने आपको बताया था ना कि भाई यहाँ पर टॉय में जैसे कि टॉय कार्ट बनाए हैं इन्होंने, कार्ट विथ व्हील, है ना, ये बनाए हैं। व्हील वगैरह वो जानते थे उस समय, सोचो अच्छा खासा व्हील, मतलब व्हील कार्ट को जाना थे। जैसे कि आप ये हम लोग ये जो बैलगाड़ी होती है ना, बैलगाड़ी, वही बैलगाड़ी वो लोग उस समय बना करके चूज ट्रेवल करते थे। मतलब उनका जो मीडियम ऑफ ट्रेवलिंग था वो भी उस समय था, ऐसा हम बोल सकते हैं कि भाई हाँ वो बुलक कार्ट और इन सब चीजों का यूज करते थे, है ना। ये बुलक कार्ट आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है ना। अभी दिखा रहा हूं मैं आपको एग्जाम्पल, ठीक है ना। तो गुजरात वगैरह में आपको ये बहुत ज्यादा देखने को मिलेगा, ठीक है ना। कालीबंगा में देखने को मिल रहा है, मदर गॉडेस है, टॉय कार्ट आपको देखने को मिल रहा है, बर्ड्स, एनिमल्स एटसेट्रा, ये सब देखने को मिल रहा है, ठीक है ना। मेन क्या याद रखना है आपको, मेन याद रखना है कि भाई ये होता क्या है, तो ये फायर बेक्ड क्ले होते हैं, ठीक है ना। उसके साथ साथ ये हैंडमेड पिंच मेथड होता था, ठीक है ना। बेस्ट एग्जांपल मदर गॉडेस ही मैंने आपको बता दी। ये देखो आप फिगर्स यहाँ पे देखो, ये आपको अलग ही समझ में आएगा कि भाई इसमें उतनी फिनिशिंग नहीं देखने को मिल रही। ये देखो, ये ये सब क्या है, टॉयज की तरह आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है ना। ये Terracotta Figures हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट मैंने आपको बता ही दिया क्या है, मदर गॉडेस है। इंडस वैली लोग क्या करते थे, टेराकोटा इमेजेस को यूज करते थे, और but as compare to terracotta representation are crude in the Indus valley, ठीक है ना। ये सब मैंने आपको समझा ही दिया। More realistic in Gujarat and Kalibangan, ये आपको बता ही दिया मैंने आपको, ठीक है। इन टेराकोटा ये लेग्स, ये सब आपको अब ये फिगर वो समझा देगा कि भाई ये, ये इनके बारे में डिटेल्स दिया है, वो सब कोई काम का नहीं है आपको, बस ये जो आपको ओवरव्यू समझाना था वो मैंने आपको समझा दिया, ठीक है ना। टॉय कार्ड्स हैं, जैसे ये देखो व्हील है, ठीक है ना। और कुछ देख लेते हैं, और कोई फिगर्स दिए हैं, ये है जैसे यहाँ पे देख लो, ये Terracotta Figures टॉयज हैं, है ना। इसमें Sculpture देखो आपको एक एक चीज फिनिश फिनिशिंग देखेगी, बट इसमें आपको नहीं देखने को मिलेगी फिनिशिंग, समझ में आ रहा ना। ये है मदर गॉडेस, ठीक है ना। ये देखो मदर गॉडेस है ये, मदर गॉडेस, ठीक है ना। अब ये मदर गॉडेस के बारे में क्या दिया हुआ है, देखो ये स्टैंडिंग फीमेल फिगर आपको देखने को मिल रहा है। उनके बारे में बताया कि नेकलेस है, और उन्होंने क्लोथ वियर किया है, ठीक है ना, ये सब बताया उन्होंने। फैन शेप्ड उनका हेड ड्रेस है, हेड ड्रेस के साथ हेड गियर वो यूज कर रही हैं, ठीक है ना। तो ये सब चीजें बेसिक चीजें हैं, देखो ये सब आप पढ़ लोगे क्या है, आंख कैसी है उनकी, नाक कैसी है, ये सब आपको पूरा बता दिया है, ठीक है ना। कुल मिला के जो मेन चीजें थी वो बताना था, वो मैंने आपको समझा दिया है कि कैसे ये काम करते हैं, ठीक है ना। तो ये आपको पता होना चाहिए बस, ठीक है। तो हम लोगों ने ये टेराकोटा भी समझ लिया है। अब देख लेते हैं कि भाई Potteries देख लेते हैं, उस समय की Potteries कैसी होती थी, है ना। तो नेक्स्ट देख लेते हैं क्या, Potteries, ठीक है, Potteries, ठीक। अब Potteries की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको Potteries आपको कैसी देखने को मिलेगी, ये आपको most most of the potteries जो होती थी वो व्हील मेड होती थी, है ना, व्हील से बनाई हुई थी, मतलब जो घुमाते जाते थे, नीचे चर, चक्री होती थी उसको घुमाते रहते थे और फिर आपको क्या देखने को मिल जाती थी, उस उससे वो लोग Potteries को तैयार करते थे, है ना। तो याद रखना कि व्हील मेड व्हील मेड होती थी, है ना, व्हील मेड। लेकिन आपको आ, कुछ तो आपको सम आपको कैसे देखेंगे, हैंडमेड भी देखेंगे, हैंडमेड, समझ में क्या। तो व्हील मेड मोस्टली कैसी देखने को मिलेगी, व्हील मेड मतलब नीचे एक चक्री चलती थी उससे वो बनाते थे, और उसके अलावा आपको हैंडमेड भी देखने को मिलेगी, है ना। इसके साथ साथ आपको प्लेन पॉटरी सबसे ज्यादा कॉमन थी, मोस्ट कॉमन कौन सी थी, मोस्ट कॉमन वो यूज करते थे प्लेन पॉटरी, प्लेन, है ना, प्लेन पॉटरी। और लेकिन उसके अलावा हमको आ, आ, कुछ हमको पेंटेड वाली भी देखने को मिलेगी, है ना, पेंटेड वेयर। पेंटेड वेयर मतलब पेंट, उसमें कुछ कलाकारी करते थे, उसमें वो डिजाइन करते थे। डिजाइन में मतलब आपको मैथमेटिकल डिजाइन देखने को मिल जाएगी, जैसे ट्राइंगल, सर्कल, ये सब देखने को मिल जाएगा, है ना, मैथमेटिकल फिगर्स देखने को मिल जाएंगे, समझा क्या। उसके साथ साथ आपको ह्यूमन रिप्रेजेंटेशन, उसके साथ साथ आपको एनिमल रिप्रेजेंटेशन, उसके साथ साथ आपको floral representation, floral design and representation, ये सब चीजों का वो बनाते थे, ये हमको पता होना चाहिए, ठीक है ना। अब एक क्वेश्चन आता है कि इस समय कौन सी पॉटरी डोमिनेट करती थी, कौन सी जाती थी, तो ये आपको पता होना चाहिए। यहाँ पर बी आर डब्ल्यू है ना, ब्लैक एंड रेड वेयर, ठीक है ना, ब्लैक एंड रेड वेयर, ठीक है ना। तो बी आर डब्ल्यू पेंटिंग जो थी वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें आपको थोड़ा सा पता होनी चाहिए। मैं एक काम करता हूँ, आपको एक चीज और बता देता हूँ जिसमें, एक सेकंड रुकना, एक सेकंड। आप एक काम करो आप कि भाई ऐसे ना आपको पूछता है कि कौन सी पॉटरी किसके फीचर हैं, तो ये मैंने आपको बता दिया कि हड़प्पन के कौन से फीचर होते हैं, तो black and red ware pottery जो है वो हड़प्पा की फीचर है। वहीं पर अर्ली वैदिक का, अर्ली वैदिक का लिख लो कहीं पर, ये बहुत पूछता है, ठीक है ना। अर्ली वैदिक का आपको ओखरे कलर्ड पॉटरी देखने को मिलेगी। लेटर वैदिक एज में आपको पीजीडब्ल्यू मतलब पेंटेड ग्रे वेयर पॉटरी देखने को मिलेगी। वहीं पर प्री मौर्यन, प्री मौर्यन और मौर्यन, मौर्यन के समय में आपको एन बी पी डब्ल्यू, ठीक है ना, फिर एन बी पी डब्ल्यू, ठीक। और उसके अलावा जो आपके पोस्ट मौर्यन है, पोस्ट मौर्यन के समय में कौन सी देखने को मिलेगी, पोस्ट मौर्यन के समय में देख लो इधर पे पोस्ट मौर्यन, पोस्ट मौर्यन के समय में आपको रेड वेयर देखने को मिलेगा, रेड वेयर है। गुप्तास के समय में भी आपको क्या देखने को मिलेगा, ये प्री में पूछता है इसलिए मैं आपको बता दिया, रेड वेयर, ठीक। तो ये कुछ Potteries के नाम थे वो मैंने आपको बता दिए, ये बात थोड़ा सा दिमाग में क्लियर है, बोलो समझ में आ गया?
ठीक है, अब ये ये ओखरे कलर्ड पेंटिंग, ओखले, ओखरे कलर्ड पॉटरी है, ठीक है ना।
Yes sir.
ये बी आर डब्ल्यू का मतलब क्या है, black and red ware. PGW मतलब पेंटेड ग्रे वेयर। वहीं पर इसका मतलब एन बी पी डब्ल्यू का मतलब होता है नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश वेयर, ठीक है ना, नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश वेयर। वहीं पर ये भी वही है, रेड वेयर का मतलब बता दिया, रेड वेयर का मतलब आपको पता, मतलब ये कलर ऑफ द पॉटरी के आधार पर हम ये क्लासिफाई करते थे, ठीक है, डन। अब यहाँ पे और देख लो पॉटरी से रिलेटेड और क्या पता होना चाहिए आपको, ठीक। और यहाँ पर ये बता दे रहा हूं मैं कि भाई हाँ, मोटिव डिजाइन होते थे, डिफरेंट शेप डिफरेंट स्टाइल में इसको तैयार किया जाता था, डिजाइन हो गया, प्लस ये डिजाइन मैंने आपको बता दिया। अब शेप कैसा है इसका, तो शेप ये भी आपको डिफरेंट शेप में देखने को मिलेंगी, है ना, डिफरेंट शेप्स में। अभी दिखाऊंगा मैं आपको कौन कौन से शेप्स में आपको Potteries देखने को मिलती हैं, ठीक है ना। बट थोड़ा सा एक मोटा मोटा आइडिया होना चाहिए कि हाँ कुछ Potteries वगैरह वो बनाते थे, तो वो आपको ओवरऑल एक आइडिया। पर्पस क्या है अभी तो देख लेंगे इसका, ठीक है ना। अब एक चीज और समझ लो पॉटरी से रिलेटेड, यहाँ पर सबसे कॉमन कौन सी थी, तो मैंने आपको बता दिया कि प्लेन पॉटरी सबसे ज्यादा कॉमन थी। प्लेन पॉटरी काहे की बनी हुई होती थी, ये देखो प्लेन पॉटरी जो होती थी ना, ये जो प्लेन Potteries हैं वो आपकी रेड क्ले की बनी हुई होती थी, रेड क्ले की मोस्टली, है ना। अ, अब ये जो प्लेन Potteries हैं, ठीक है ना, मतलब कोई भी पॉटरी ले रहे हो आप, जो भी Potteries हैं उन Potteries में आपको नॉब देखने को मिलेंगे, नॉब्ड वेयर भी हैं आप में, आपको उसमें ऑर्नामेंट्स भी देखने को मिलेंगे, ऑर्नामेंटेड मतलब प्रॉपरली डेकोरेटेड भी देखने को मिलेगी। ये सब तो मैंने आपको समझा ही दिया है कि भाई डेकोरेटिव है, डिजाइन बनाएंगे, मोटिव्स बनाएंगे, ये सब देखने के लिए, ठीक है ना। ब्लैक पेंटेड वेयर भी आपको देखने को मिलेंगे, रेड क्ले से बने हुई, ठीक है ना। अब उसमें मैंने मेन चीजें आपको बस ये देखने को मिलना है कि भाई जो बी आर डब्ल्यू Potteries यहाँ पर डोमिनेट करती थी, प्लेन डोमिनेट करती थी और व्हील मेड डोमिनेट करती थी, उसमें ज्योमेट्रिक डिजाइन भी देखने को मिलेंगे आपको, एनिमल डिजाइन भी देखने को मिलेंगी, प्लस आपको ग्लॉसी अपीयरेंस भी देखने को मिलता है, ठीक है ना। ग्लॉसी अपीयरेंस मतलब वो आपको मेटालिक अपीयरेंस देगा, चमकता हुआ, ठीक है ना। तो ग्लॉसी अपीयरेंस भी देखने को हमको मिलता है। तो ये कुछ उस समय की जो भी पॉटरी से रिलेटेड जितनी चीजें पता होनी चाहिए मैंने आपको बता दिया। यहाँ पर आपको जियोमेट्रिक डिजाइन देखने को मिलेगा, ज्योमेट्रिक डिजाइन, मैथमेटिकल डिजाइन बोल रहा था मैं, वो उसको ज्योमेट्रिक डिजाइन बोलते हैं कायदे से, ठीक है ना। तो ज्योमेट्रिक डिजाइन, डिजाइन है हो गया आपका, और डिफरेंट डिफरेंट शेप्स में आपको देखने को मिलेंगे ये सब चीजें, ये आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। अब ये यूज काहे का होता था, इस पॉटरी का क्या यूज था, अगर हम बात करें यूज ऑफ पॉटरी, तो इन Potteries का क्या यूज होता था, है ना। अगर हम बात करें यूज ऑफ पॉटरी, तो भाई ये आपको, अ, अ, स्टोरेज पर्पस के लिए यूज होता था। स्टोरेज पर्पस, जैसे कि आपको फूड ग्रेन वगैरह, अ, देखने को मिलेंगे, फूड ग्रेन वगैरह, अ, अ, रखने के लिए हो गया, है ना, वाटर को स्टोरेज करने के लिए, यहाँ पे फूड ग्रेन को स्टोरेज करने के लिए, वाटर को स्टोरेज करने के लिए, इन सब चीजों के लिए उसका यूज होता था। मतलब क्या बोल सकते हैं इसको हम, काहे में यूज है, हाउस होल्ड पर्पस के लिए, ठीक। नेक्स्ट क्या है, फॉर, uh, डेकोरेशन के लिए भी यूज किया जा सकता है। आज भी हम क्या करते हैं कि भाई, uh, uh, कुछ Potteries होती हैं उनको हम डेकोरेटिव, uh, डेकोरेटिव पर्पस के लिए यूज करते हैं, तो हो सकता है ये लोग भी उसको फॉर डेकोरेशन के लिए यूज कर रहे हों, है ना, क्योंकि हमको को-, बहुत सारे मिनिएचर, अ, मिनिएचर वेसल्स देखने को मिले हैं, है ना, अ, मतलब, अ, हमको मिनिएचर्स वेसल्स देखने को मिले हैं जो हमको ये बताते हैं कि भाई हाँ हो सकता है कि वो डेकोरेटिव पर्पस के लिए भी यूज कर रहे हों, तो उसके अ-, अनुसार हम बता सकते हैं कि भाई वो डेकोरेशन पर्पस के लिए यूज करे जाते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट क्या बोल रहा हूं मैं, अ, हमको कुछ परफोरेटेड Potteries भी देखने को मिली। परफोरेटेड Potteries मतलब बीच बीच में उसमें च-, अ, आपको छेद देखने को मिलेंगे, मतलब वो काहे के लिए, जो वाइन वगैरह जो, अ, पीने के लिए लोग यूज करते हैं ना, उस पर्पस के लिए, तो वहां पर हमको उ-, उ-, उस तरीके की भी Potteries देखने को मिली है। वो क्या बताती हैं आपको कि भाई वो, अ, स्ट्रेनिंग लिक्वर के लिए यूज किया जा रहा होगा, ठीक है ना। तो यूज ऑफ Potteries में आपको क्या बता रहा हूं मैं कि यहाँ पर आपको कुछ परफोरेटेड Potteries भी देखने को मिली, ठीक है ना। परफोरेटेड Potteries क्या होती है, परफोरेटेड Potteries अभी इमेज दिखा रहा हूँ। परफोरेटेड Potteries में आपको, अ, जो होल होता है, लार्ज होल होगा बॉटम में, बॉटम में, अ, बो-, मतलब जो, अ, वेसल है उसके नीचे आपको एक लार्ज होल दिखेगा, ठीक है ना। और पूरे एरिया में, पूरे वॉल में आपको स्मॉल स्मॉल होल देखने को मिलेंगे। मान लो ये आपका ये है पॉटरी है, तो यहाँ पे आज इसके पास तो आपको स्मॉल स्मॉल होल देखने को मिलेगा, उसके बाद यहाँ पर एक बड़ा सा होल देखने को मिलेगा, ठीक है ना। जो काहे के लिए होता है ये, अ, वो जो लिक्वर को छानने के लिए होता है, है ना। तो इसको बोलते हैं for use for, use for straining liquor, है ना। ये लिकर को क्या करने के लिए यूज होता है, स्ट्रेन करने के लिए, उसको छानने के लिए यूज होता है, ठीक है ना। तो हमको ये परफोरेटेड Potteries देखने को मिल रही हैं, तो इनके अनुसार हम ये भी बोल सकते थे ना कि भाई वो लोग लिकर वगैरह का सेवन कर रहे होंगे उस समय, है ना। आज भी जो आप देखते हो जाम छलकते हैं और ये सब होता है जो, ठीक है ना, कि भाई महफिल बैठती है और ये जो वाइन का कल्चर चलता है कि वाइन पी रहे हैं और शराब पी रहे हैं, ठीक है ना, ये सब होता था। तो उस समय ये कुछ Potteries हैं, उनको देख करके हम बोल सकते हैं कि भाई हाँ वो उस समय भी ऐसा चलता होगा, क्योंकि हमको ये जो परफोरेटेड Potteries देखने को मिल रही है ये काहे के लिए होती है, ये छानने के लिए होते हैं, लिक्वर को छानने के लिए होती है। वो Potteries भी हमको देखने को मिलती है, तो उस अनुसार हम बोल सकते हैं कि भाई इतने तरीके से वो Potteries का वो यूज कर रहे होंगे। समझ में आ गई बात? अब यहाँ पे देख लो आप, पॉटरी से रिलेटेड आपको दिखा देता हूँ। ये है परफोरेटेड पॉटरी, समझ में आ गया, ये है परफोरेटेड। देखो साइड में ये आपको दिख रहे होंगे स्मॉल होल्स, और एक बड़ा सा होल आपको यहाँ पे पीछे यहाँ पे दिख रहा होगा, ठीक है ना। ये Potteries है, देखो इसमें आपको डिजाइन देखो आप, ठीक है ना, अलग अलग शेप के अलग अलग डिजाइन के दिख रहे हैं आपको। ये शेप देखो, ये शेप देखो, ये शेप देखो, ये शेप, ये शेप, ठीक है ना। मतलब शेप अलग अलग बनाते थे, ये नहीं कि एक ही तरीके का आता था। इसमें आपको ये तो अलग ही समझ में आ रहा, व्हील मेड होगा, है ना, ये भी व्हील मेड होगा। कुछ Potteries आपको जैसे ये है, अब इसको बोल सकते हो आप ये व्हील मेड नहीं रहा होगा, ये हैंडमेड हो सकता है। अब हैंडमेड है कि नहीं ये तो हमको नहीं पता, बट इस देखने से तो यही समझ में आ रहा है कि ये ये वाले आपको व्हील मेड समझ में आ रहे हैं, ये वाले व्हील मेड दिख रहे हैं आपको, ये वाला हैंडमेड नजर आ रहा है, ठीक है ना। यहाँ पर देखो डिजाइन देखो आप, यहाँ पर देखो आपको अलग अलग ये देखो पैटर्न देखने को मिल रहा है, है ना। ये इसमें अलग डिजाइन है, इसमें अलग, यहाँ पर देखो ये यहाँ पे अलग डिजाइन है, यहाँ पे अलग डिजाइन है, ठीक है ना। इसमें देखो यहाँ पर अलग डिजाइन है, यहाँ पर अलग डिजाइन, ठीक है ना। तो मतलब वैसे तो सिंपल पॉटरी है, देखो इसमें ज्यादा पेंटिंग एंटिंग नहीं है, पर डिजाइन किया हुआ है, समझ में आ गया। तो ज्यादातर ये सिंपल Potteries ही रखते थे, बट लेकिन आपको पेंटिंग वाली डिजाइन वाली Potteries भी देखने को मिलती है। ये अलग अलग पर्पस के लिए हो सकता है, किसी चीज को रखने के लिए हो सकता है, ग्रेन रखने के लिए, वाटर स्टोर करने के लिए, ये सब मैंने आपको समझा ही दिया है। बट हाँ, एक ओवरऑल मोटा मोटा आइडिया हो जाना चाहिए, डिफरेंट डिफरेंट शेप के हैं, इसमें आपको डिजाइन वगैरह सब देखने को मिल रही है, है ना। तो हर कुछ आपको देखने को मिलेगा हड़प्पा में। मतलब ये उस समय का आ, क्या, उस समय क्या बोलो, आज तक का सबसे गोल्डन पीरियड आप बोल लो इसको। समझ हर चीज आपको देखने को मिलेगी जो एक सिविलाइज सोसाइटी के पास होनी चाहिए, वो आपको देखने को मिल रही है, ठीक है। तो यहाँ पर देख लो आप, आपको एक से एक Potteries देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो टॉयज भी देख लिया, Potteries भी देख लिया, Sculpture भी देख लिया, ठीक है ना। यहाँ पर एक ये है, ये देखो, ये पेंटेड है, ये वाली पेंटेड है, देखो इसका कलर देखो आप, ये मोहनजोदाड़ो में मिला है, ठीक है ना। ये पेंटेड अर्थन जार है, समझ में आ गया। ये काहे से बना है, व्हील मेड है, ये देखो लिखा है व्हील मेड विथ क्ले से बनाया गया है इसको। शेप कैसा है, शेप को मैनिपुलेट किया गया है प्रेशर लगा करके, है ना, प्रेस, प्रेशर लगा करके ये इस शेप को मैं, वैसे ये कैसा बनता, सर्कुलर बनता, लेकिन उसने अपना हाथ का यूज करके प्रेशर लगा करके उसको देखो किस शेप में तैयार किया है, ठीक है ना। फिर उसके बाद इसको क्या करा गया है, बेकिंग किया गया है, और उस पर बेकिंग करने के बाद इसको पेंट किया गया है, है ना, विथ ब्लैक कलर। ये आपको जो कलर इसमें आपको ब्राउन नजर आ रहा है वो एक्चुअली में ये बोल रहा है कि वो ब्लैक कलर है, ठीक है ना। उसके बाद उसको क्या किया गया है, उसको हाईली पॉलिशिंग की गई है, ठीक है ना, और फाइनली उसको फिनिशिंग टच दिया गया, ठीक है ना। मोटिव्स कैसा है, मोटिव्स आपको वेजिटल और जियोमेट्रिक फॉर्म्स आपको देखने को मिल रहे होंगे। ये देखो ये जियोमेट्रिक और ये पत्तियां बनाई गई हैं, ठीक है ना। डिजाइन सिंपल है बट बहुत ही खास बनाया है इसको, समझ में आ रहा है ना। तो ऐसा ऐसे करके आप बता सकते हो कि भाई ज्योमेट्रिक पैटर्न है, मोटिव्स होते हैं, ज्योमेट्रिक पैटर्न, ये ट्रायंगल वगैरह आपको दिख रहे हैं, फ्लोरल डिजाइन बना सकते हैं, कोई भी डिजाइन बना सकते हैं, कुछ भी बना सकते हैं, वो जो जैसा उनको अच्छा लगे वैसा वो तैयार कर लेते हैं, ठीक है ना। तो कुल मिला के आपको पता होना चाहिए कैसे तैयार किया जाता था। तो बेक्ड कर दिया जाता था, पहले पॉटरी को बनाया जाता था, क्ले से बनाते थे मोस्टली। क्ले से बनाने के बाद क्या किया जाता था, उसको फाइनली बेक करके उसको फिनिश टच दे दिया जाता। समझ में आ गया ना? Potteries क्लियर है? बोलो डन। Potteries क्लियर है ना?
Yes sir.
हाँ ठीक है।
Yes sir.
अब क्या देख रहे हैं अपन, Potteries के बाद अब जो हमारा बचा हुआ है उसको बोल रहे हैं हम आ, कर लेते हैं। Sculpture हो गया, पॉटरी हो गया, टेराकोटा भी हो गया। अब Bead & Ornaments देख लेते हैं, ठीक है ना। Beads and ornaments, beads and ornaments. मैंने आपको क्या बताया भाई, मैंने आपको अभी जब से क्या बता रहा हूँ कि ये लोग बहुत सिंपल लोग थे कि काफी फैशनेबल लोग, ठीक है ना। तो हड़प्पन समय में यहाँ के जो लोग होते थे ना, वहाँ के जो पीपल्स थे, है ना, वहाँ के जो लोग थे वो हाईली फैशनेबल थे, हाईली फैशनेबल। ऐसा हम क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि हमको ऐसे ऐसे एविडेंस मिले हैं जिससे हम ये चीजें बता रहे हैं। समझा कि यहाँ पर चाहे मेल हो, है ना, चाहे फीमेल हो, वो अपने आप को बहुत ज्यादा डेकोरेट करते थे, है ना। बोथ decorated themselves, है ना, काहे से, with variety of ornaments, with variety of ornaments. मैंने आपको प्रीस्ट को भी दिखाया था, है ना, उसके भी हा, हाथ में शॉल में डिजाइन दिखाया था, हाथ में आ, मतलब सिर में माथे में जो वो लगाया हुआ था उसको भी दिखाया था मैंने आपको। डांसिंग गर्ल दिखाया उसमें भी आपको बताया, मदर गॉडेस दिखाया उसमें भी आपको दिखाया, नेकलेस, एंकलेट्स, ये सब आपको खूब देखने को मिलेगा, ठीक है ना। तो भाई यहाँ पर वैरायटी ऑफ ऑर्नामेंट्स देखने को मिल रहे हैं, प्रीशियस मेटल्स देखने को मिलते हैं, जेमस्टोन्स देखने को मिलते हैं, समझा गया ना। उसके साथ साथ आपको अब देखो यहाँ पर नेकलेस वगैरह देखने को मिल रहा है, है ना, नेकलेस, नेकलेस आपको, नेकलेस में आपको प्रीशियस स्टोन्स देखने को मिलते हैं, प्रीशियस स्टोन्स देखने को मिलते हैं, इसमें आपको जेम्स देखने को मिलते हैं, है ना, इसमें आपको मेटल्स देखने को मिलते हैं, ठीक है, ये सब चीजें हमको देखते हैं। फिर उसके बाद नेकलेस के अलावा मेरे को आ, मतलब मेरे को क्या सबको आर्मलेट्स देखने को मिलते हैं। आर्मलेट्स मैंने आपको बताया था ना कि भाई आर्म्स में भी वो लोग पहनते थे, जैसे एमुलेट एग्जांपल बताया था मैंने आपको, एमुलेट, एमुलेट को हाथ में रखते थे, ठीक है ना, एमुलेट्स हो गए। और उसके अलावा एमुलेट्स के अलावा भी हाथ में बहुत सी चीजें वो पहनते थे। डांसिंग गर्ल में भी मैंने आपको ये चीज दिखाया था, प्रीस्ट वाले में भी मैंने आपको ये दिखाया था, तो आर्मलेट्स वियर करते थे। उसके साथ साथ आपको फिंगर रिंग्स देखने को मिलेंगी, है ना, फिंगर रिंग्स ये भी देखने को मिलेगी। ये सारी चीजें मेल में भी देखने को मिल रही है, फीमेल में भी देखने को मिल रही है, समझ में, ये मेल में भी देखने को मिल रही है प्लस फीमेल में भी देखने को मिल रही है, समझ में आ गया ना। इवन वुमेन्स आपको आज जो आप जानते हो ना पायल वगैरह पहनना, तो वो उस समय वो पायल वगैरह यूज करती थी, ठीक है ना। तो ये जो वुमेन को आपको उसको आपको क्या क्या पहने हुए देखने को मिलेगी, तो आपको गर्डल्स देखने को मिलेगा, आपको ईयर रिंग्स देखने को मिलेगी, है ना, उसके साथ साथ आपको एंकलेट्स देखने को मिलेंगे, ठीक। मतलब यहाँ पे क्या समझ में आ रहा है, जब इतना सब कुछ चल रहा होगा, जब इतना सब कुछ इतने फैशनेबल है वो लोग, तो आपको नहीं लगता वहां पर ये जो ये वाली इंडस्ट्री रही होगी जिसको हम बोलते हैं बीड इंडस्ट्री, है ना, बीड इंडस्ट्री भी फ्लरिश कर रही होगी, है ना, बीड इंडस्ट्री भी आपकी फ्लरिश कर रही होगी, है ना, फ्लरिश्ड, ठीक है ना। मतलब बीड इंडस्ट्री फ्लरिश कर रही होगी, मतलब यहाँ पर फैक्ट्रीज वगैरह होती होंगी जहां पर ये सब चीजें काम आ, आ, किया जा रहा होगा बीड इंडस्ट्री से रिलेटेड। तो हाँ, ऐसी कुछ इंडस्ट्रीज हमको देखने को मिलती हैं चन्हूदारों में, ठीक है ना। उसके अलावा आपको लोथल में भी ये कुछ इंडस्ट्रीज देखने को मिली है, ठीक है ना, वहां पर भी हमको देखी। बीट्स आपको कॉमन देखने को मिलते थे, बीट्स जो ये बीट्स इंडस्ट्रीज थी उसमें स्टीएटाइट का यूज करना, जेम्स का यूज करना, ये सब चीजें आपको देखने को मिले। इसके अलावा आपको यहाँ पर आपको बहुत ज्यादा स्किल्स देखने को मिलेगी बीट इंडस्ट्री से रिलेटेड, समझा क्या। यहाँ पर आपको टेक्निकल स्किल देखने को मिलेगी, technical skills has been displayed, है ना, वो भी देखने को मिली हमको। किससे related, with respect to bead industry, ठीक है ना। ये हम कैसे बोल सकते हैं कि टेक्निकल स्किल है उनके with respect to bead industry, bead industry, तो ये हम देख के बोल सकते हैं जब हम बीड्स को देखेंगे, है ना। अब मैं आपको बीड्स दिखाऊंगा, ठीक है ना, तो उसमें से देखने को आपको मिलेगा कि भाई हाँ ये इतना ज्यादा इंपॉर्टेंस फोकस करते थे, ठीक है ना। उसके अलावा अगर हम देखें तो हम कैसे बोल सकते हैं कि ये इतना ज्यादा फ्लरिश होता था, तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि देखो यहाँ पर हमको आ, कुछ एविडेंस ऐसे देखने को मिले, देखो कुछ एविडेंस हमको देखने को मिलेगा, मिला है जहां पर जो डेड बॉडीज होती है ना, डेड बॉडीज होती है, डेड बॉडीज, उनको भी डेकोरेट किया जाता था, डेकोरेटेड, क्योंकि हमको डेड बॉडीज में हमको एविडेंस देखने को मिले हैं। एविडेंस कैसे कि जो डेड बॉडीज बरीड की गई हैं उनके आसपास आपको ऑर्नामेंट्स देखने को मिलेंगे, है ना। डेड बॉडीज में से भी हमको ऑर्नामेंट्स देखने को मिल रहे हैं, समझा क्या। मतलब ये क्या बताते थे कि ये फैशन को कितना ज्यादा इंपॉर्टेंस शो करते थे, समझा क्या। और ये बिलीव करते थे लाइफ आफ्टर डेथ, है ना, believe in life after death. तो इसीलिए वो क्या करते थे, अपने साथ ये सोचते थे कि हम ये जो हमारा ये जो भी हमारे पास है सोना चांदी ये सब हम ऊपर लेके जाएंगे, दूसरी दुनिया में लेके जाएंगे। तो क्या करते थे, इनको डेकोरेट करते थे, अपने आप को डेकोरेट कर, मतलब मरने के बाद बोल देते होंगे कि भाई मेरे को सजा धजा देना तो मैं ये सब चीजें ऊपर लेके जाऊंगा। तो जब उनकी डेड बॉडीज को अपन पढ़ते हैं, एक्सकवेट करते हैं, तो हमको ये सारी चीजें देखने को मिलती हैं, है ना, ये एविडेंस देखने को मिलते हैं। ये पूरा इससे हमको क्या समझ में आ रहा है कि वो कितना ज्यादा फैशनेबल थे। इसके अलावा हमको वहां पर लिपस्टिक देखने को मिलती है, कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स देखने को मिलते हैं, फेस पेंट, आई लाइनर, ये सब भी वो जानते थे, इन सब का भी यूज करते थे, है ना। ये वुमेन्स जो थी, यहाँ पर आपको लिपस्टिक, लिपस्टिक के साथ साथ आई लाइनर, उसके साथ साथ आपको फेस पेंट, ठीक है ना, फेस पेंट, और उसके साथ साथ आपको कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स, ये भी देखने को मिले, समझा क्या? तो इतना ज्यादा सोफिस्टिकेटेड होते थे उस समय के लोग, समझ में आ रहा आपको? तो अब ये कैसे काम, यहाँ पे देखो आप, ये देखो भाई उनके नेकलेस देख लो, है ना, ये बीड वर्क जो होता था उनका देखो यहाँ पे, ये स्टोन से बना हुआ हो सकता था, ये मेटल, इसमें स्टोन्स, बोन्स, बोन्स का भी यूज करते थे, मेटल्स का भी यूज करते थे। ये स्ट्रिंग देखो, ये मेटल की होगी, है ना, ये आप देखो इसमें मेटल्स का भी यूज करते थे, पत्थर का भी यूज, कितने सोफिस्टिकेटेड मैनर में तैयार कर रहे हैं आप, ये देखो यहाँ पे, समझ में आ गया कि कितने तरीके से उसको तैयार करते थे। मेटल्स का भी यूज करते थे, नॉन मेटल्स का भी यूज करते थे, उसमें स्टोन्स अलग अलग तरीके की, ये ईयर रिंग, फिर आपको एंकलेट, आर्मलेट, सब कुछ देखने को मिलेगा। इतने सोफिस्टिकेटेड मैनर में वो पूरी इंडस्ट्री को तैयार किए हुए थे, समझ में क्या? क्या इंपॉर्टेंस है, क्या सिग्निफिकेंस है, काहे के लिए यूज करते थे, लाइफ आफ्टर डेथ पर बिलीव करते थे, डेड बॉडीज में मिली है, ये सारी पॉइंट याद रख लेना आप दिमाग में अपने, ठीक है ना। ये इमेज देख लो अच्छे से और इसको एक बार जाकर के रीड कर लेना, ये सब मैंने आपको बता ही दिया। यहाँ से देख के समझ में आ रहा है कि कितनी सोफिस्टिकेटेड बीड इंडस्ट्री उनकी रही होगी, समझ में सब कुछ देखने को मिलेगा, कितने तरीके के वैरायटी देखो आप, है ना, अलग अलग तरीके की, अलग अलग, कितना ज्यादा सोफिस्टिकेटेड मैटर में वो इंडस्ट्री चला रहे होंगे। समझ में आ गया?